देश की तात्कालिक सामाजिक राजनीतिक परिस्थितियों पर हमारे सवालों का जवाब देंगे कांग्रेस के वरिष्ठ नेता मीम अफजल साहब। मीम साहब, आपका Sadhna News पर बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी।
जो हाल में जो चुनाव सर्वे आ रहे हैं, जो पिछले एक हफ्ते से लगातार तमाम मीडिया के अलग-अलग चैनल्स पर और अखबारों में दिखाए जा रहे हैं, उसमें ये बताया जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी और उनके गठबंधन को 232 के करीब सीटें मिलेंगी। आपकी क्या प्रतिक्रिया है?
देखिए, हमारा पहले से इस मामले में बहुत स्पेशली और बहुत साफ रुख है कि हम इस तरह के जो सर्वेज आते हैं या इस तरह की जो किए जाते हैं उसमें कभी भाग नहीं लेते।
जी। जी।
आपने सवाल पूछा, मैं जवाब ज़रूर दूंगा, <clears throat> लेकिन इस पर ना तो हम तबसरा कर रहे हैं, ना हम इस पर हम कोई ख़ास कमेंट करते हैं। हमारे नज़दीक इस तरह के सर्वेज जो हैं उनका कोई साइंटिफिक बेस नहीं है।
जी।
मैं किसी के ऊपर ये लालछन नहीं लगा रहा हूँ कि वो झूठे होते हैं या कॉन्कॉक्टेड होते हैं, लेकिन इनका कोई साइंटिफिक बेस नहीं है। पिछले सर्वे आपने देखे जो चार, चार
राज्यों के, लेकिन वो सर, वो, वो सर्वे तो सही निकले।
राज्यों में, चुनाव को लेकर के हुए थे, कहाँ सही निकले?
अमूमन ज़्यादातर चैनल्स ने जो दिखाया, चारों राज्यों में भाजपा की सर, सरकार दिखाई थी।
देखिए, बिल्कुल सही नहीं। आप, आप वो देखिए, वो अलग बात है। तो चारों राज्यों में कहाँ ही पा रहे हो? दिल्ली के अंदर जो सर्वेज आए उसमें एक छोटा सा कोई सर्वे था जिस पर लोग गौर भी नहीं कर रहे थे, उसने ज़रूर आप पार्टी के ताल्लुक से कुछ कहा, लेकिन मैं समझता हूँ किसी भी जगह किसी ने भी ये तवक्को ही नहीं की थी कि आप पार्टी दिल्ली में इस तरह आएगी और भारतीय जनता पार्टी जो है उसकी वजह से पावर में नहीं आ सकेगी। यहाँ तक कि जो मोदी जी के असर की बात की जा रही थी, तो आप ये देखिए कि चाहे दूसरे राज्यों में उनको आ, सरकार बनी हो, लेकिन दिल्ली जहाँ से उन्होंने कहा था कि हम सत्ता यहाँ से सेंटर पर कब्ज़ा करने की शुरुआत कर रहे हैं, <clears throat> वहाँ भारतीय जनता पार्टी को साढ़े तीन परसेंट वोट पिछले चुनाव के मुकाबले में कम मिला।
जी।
तो ये कितनी इंपॉर्टेंट बात है और ये कोई मामूली बात नहीं है। तो वो सर्वे कहाँ कहाँ चले गए वो सर्वे? आज भी जो सर्वे आ रहे हैं, आप इसमें हमेशा एक बात ध्यान में रखिए, हम भी बहुत गौर से चीज़ों को देखते हैं और आप भी ज़रा सा नोट कीजिए। आपने देखा कि इलेक्शन के बाद
जी।
काफ़ी दिन तक भारतीय जनता पार्टी की कवरेज मीडिया में ख़त्म हो गई थी और उसकी जगह केजरीवाल ने ले ली थी।
जी।
और बहुत से टीवी चैनल ने और मीडिया के हिस्से ने ज़बरदस्त कवरेज शुरू किया। उसके बाद उसमें से तो भारतीय जनता पार्टी का रुख बहुत कड़ा था, एक तो कांग्रेस की तरफ और आप पार्टी की तरफ, लेकिन उसका रुख कांग्रेस और आप पार्टी से ज़्यादा उसका जो कड़ा रुख था वो था गुस्सा मीडिया के ऊपर।
जी।
और उसके बाद तीन चार दिन तो उन्होंने ऐसा किया और उसके फ़ौरन बाद उन्होंने मीडिया पर भी हमले करने शुरू कर दिए। आप उठाकर ज़रा देख लें पूरा। उसके बाद ये दिल्ली में दिल्ली में दिल्ली में जब ये धरना प्रदर्शन हुआ, उसके बाद अचानक मीडिया का एक रुख जो है वो बदला और आप पार्टी के खिलाफ गया।
आप आप ये कहना जी जी। जी।
और उसी के फ़ौरन बाद ये अचानक सर्वे एकदम से आने शुरू हुए हैं। एक बात बताइए मुझको कि सर्वे सारे लोग एक साथ करते हैं क्या? और एक दो दिन के अंदर ही सारे जितनी भी टीवी चैनल्स हैं या जितने भी ऐसी कंपनीज हैं जो सर्वे कराती हैं, वो अचानक एक साथ हमला करती हैं। इसके पीछे क्या बात है? जो वो सर्वे आज आया, आठ दिन के बाद भी आ सकता था एक सर्वे। ये अचानक सारे टीवी चैनल्स पर एकदम से।
आप ये कहना चाहते हैं, आपको लगता है कि ये पेड सर्वे है?
मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि पेड सर्वे है या नहीं है, मैं सिर्फ सवाल उठा रहा हूँ। इस सवाल का जवाब देना चाहिए ज़रूर कि अचानक सब तरफ से एकदम सर्वे क्यों आ गए। और अचानक आपको मालूम है कि तकरीबन सारा मीडिया ये कह रहा था कि भारतीय जनता पार्टी डेढ़ सौ से ऊपर नहीं जा पाएगी, 150-60 की बात कर रहे थे।
जी।
अचानक ये सर्वे मेजॉरिटी दिखाने लगे हैं, बल्कि मेजॉरिटी के आसपास दिखाने लगे हैं। तो मैं समझता हूँ ये बड़ा अहम सवालिया निशान है। मुझे जवाब देने की कोई ज़रूरत नहीं है, लोग खुद देख रहे हैं, आवाम देख रहे हैं। और मैं ये समझता हूँ कि इनका कोई साइंटिफिक बेस नहीं है, इसको किस तरह से किया जाता है इसके बारे में कोई जानकारी नहीं होती है। जो इस किस्म का दिया जाता है वो चंद लोगों को आप बात कर लेते हैं, किस एरिया में करते हैं। आप मुझे बताइए, प्रभाव आज टिकट तक बटे नहीं है, आपने सर्वे कर दिया आज की तारीख में। आज की तारीख में आप किस किस जगह पे आप कर रहे हैं? मिसाल के तौर पर <clears throat> आपने उत्तर प्रदेश की एक कॉन्स्टिट्यूंसी से सर्वे लिया, वहाँ का जो मेंबर पार्लियामेंट है इस वक्त सिटिंग, वो बहुत अनपॉपुलर है, और दूसरी जो पार्टियाँ हैं मुकाबले में उनके कैंडिडेट्स का भी पता ही नहीं है। अब आप वहाँ के लोगों से बात करते हैं तो वो लोग क्या जवाब देंगे? वो उस पार्टी तो हरवाएंगे ही हरवाएंगे।
आपने आपने खुद ही कहा कि केजरीवाल हाल के दिनों में टीवी चैनल्स पर छाए रहे।
जी जी।
तब भारतीय जनता पार्टी का आरोप था कि कहीं ना कहीं कुछ मीडिया संस्थान ऐसे हैं जो वो केजरीवाल को दिखाने के लिए कांग्रेस का सहयोग लेकर के और भारतीय जनता पार्टी का रास्ता रोकने का प्रयास कर रहे हैं।
देखिए, हमारा ये कहना है कि मीडिया का एक हिस्सा शुरू ही से पर्टिकुलरली भारतीय जनता पार्टी के जो नेता हैं उनके गुणगान गा रहा है। बीच में थोड़ी सी कमी आई थी दस बारह पंद्रह दिन की, उसके बाद वही सिलसिला दोबारा शुरू हो गया।
तो ये तो बहुत गंभीर आरोप है।
आरोप क्या है, सब देख रहे हैं, लोग देख रहे हैं, आवाम देख रहे हैं किस तरह से उनकी सभाओं को दिखाया जाता है, किस तरह वो लॉन्ग शॉट्स दिखाए जाते हैं उनकी सभाओं के, और कितना उसको कवरेज दिया जाता है, कितना हाइप किया जाता है।
जी।
<clears throat> ये कोई कोई ये सवाल पूछा आज तक कभी भी किसी ने कि बाकी पार्टियों के नेता और ख़ासतौर पर हमारी पार्टी के नेता प्रेस को फेस भी करते हैं।
चूँकि मीडिया से हूँ इसलिए जवाब देना चाहूँगी एक आपको कि मैं समझती हूँ कि केजरीवाल के धरने को भी मीडिया ने उतनी ही गंभीरता से लिया, उनको भी बहुत दिखाया। जब भी उन्होंने दिल्ली में आंदोलन किए, रैलियां की, जो कुछ भी किया, उसको मीडिया ने बहुत कवरेज दिया। तो इसको कैसे, इसकी तुलना कैसे करेंगे आप?
मैं तो यही कहूँगा कि मीडिया में दो चीज़ें बिल्कुल साफ़ होती हैं, एक होती है टीआरपी और एक होता है मैनेजमेंट।
जी।
जो मैनेजमेंट होता है और जो टीआरपी होती है उसमें एक तरीका, आपको मैं, आप तो मीडिया से हैं, लेकिन बदकिस्मती या खुशकिस्मती <clears throat> मेरी यह है कि मैं भी मीडिया से ही आया हूँ। मैं मीडिया के सारे काम करने के तरीक़ों से थोड़ा बहुत वाकिफ़ हूँ, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के भी और प्रिंट मीडिया तो खैर मैं सभी कुछ जानता हूँ आपकी दुआ से। मुझे सब आइडिया है कि प्रिंट मीडिया में भी क्या होता है और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में। देखिए, समाज में अगर आप ये समझें कि सब लोग ठीक तरह से काम कर रहे हैं तो मेरे ख़्याल में ना पॉलिटिशियन ठीक तरह से काम कर रहे हैं, ना एग्जीक्यूटिव ठीक तरह से काम कर रही है, ना जुडिशरी के अंदर सब कुछ ठीक है, ना मीडिया में सब कुछ ठीक है। जिन चीज़ों का इल्ज़ामात लगते रहते हैं वो किसी एक सेक्शन पे नहीं डाले जा सकते। ये इल्ज़ामात जो हैं हर फील्ड में एक मखसूस दायरा ऐसा है जहां आपको ख़राबी मिलेगी और उससे आप इनकार नहीं करेंगी कि मीडिया में भी वो ख़राबी है।
जी।
मैं किसी एक या दो या तीन का नाम नहीं ले रहा हूँ, लेकिन मैं इन जनरल बात कर रहा हूँ।
सर्वे की निष्पक्षता और सर्वे के आंकड़ों को हम अलग छोड़ देते हैं, फिलहाल बात करते हैं अरविंद केजरीवाल ने जो कुछ भी पिछले पंद्रह दिनों में दिल्ली में जिस तरीके का नज़ारा प्रस्तुत किया, आपको क्या लगता है वो अपने पद की गंभीरता को समझ रहे हैं?
बिल्कुल नहीं समझ रहा है। मैं बिल्कुल आपसे एग्री करता हूँ और मैं समझता हूँ कि वो बिल्कुल नहीं समझ रहे हैं। वो जिस अंदाज़ की नई सियासत शुरू कर रहे हैं, शायद ये भी नई सियासत है कि आप कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी होकर के खुद ही कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी होकर के आप कॉन्स्टिट्यूशन का उल्लंघन करेंगे। आप जब पावर में हैं तो आप धरने पे नहीं बैठ सकते, बैठना नहीं चाहिए आपको। और <clears throat> जो उन्होंने किया उसका उनको ही नुकसान हो रहा है। मैं तो इसके अंदर एक ही बात कहता हूँ कि आपने नई सियासत शुरू की, welcome.
जी।
Congress ने कहा हम आपको सपोर्ट करेंगे। हम लोगों की तरफ देखने वाले लोग हैं, हम इधर उधर नहीं देख रहे हैं कि हमको अखबार क्या लिख रहे हैं या हमको टेलीविज़न मीडिया में हमारा क्या, हमारा जो टारगेट है वो आवाम है। कांग्रेस एक पुरानी पार्टी है और उसकी एक तारीख़ है, वो अपनी तारीख़ से कभी भटक नहीं सकती। हमारा बुनियादी मुद्दा सेकुलरिज्म है। हम सेकुलरिज्म को लेकर कितनी बड़ी भी कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं और दी है हमने। आज बहुत सारे लोग बात करते हैं, बहुत सारी तहवीलें पेश करते हैं कि साहब हमने ये किया, हमने ये किया, हम कुछ नहीं कहते हैं। हमने हमारे तीन चार जो चार छः जो हमने कानून बनाए हैं, कोई आदमी उसको चैलेंज करके दिखाए कि हम जो बयासी करोड़ लोगों के लिए फूड बिल लाए हैं, एक गरीब आदमी को हमने सस्ता अनाज देने की बात की है, इसके अंदर कौन सी ख़राबी है? किसानों की ज़मीनों को लेकर के आप इंडस्ट्रियल्स को बांटने का काम करते थे। गुजरात के गुजरात के अंदर एक रुपए के अंदर एकड़ ज़मीन दे दी गई एक पर्टिकुलर इंडस्ट्री से जुड़े हुए लोगों को, और आम लोगों की ज़मीनें लेकर के आपने दे दी, क्या मुआवजा उनको दिया? हम ये कानून लेकर के आए कि किसान को उसकी ज़मीनों को सही मुआवजा मिलना चाहिए, ये कौन सी गलत बात है? हमने राइट टू एजुकेशन दिया इस मुल्क में। एजुकेशन देना ज़रूरी तो था लेकिन राइट नहीं था। हमने कानून बनाया कि हर बच्चे का हक़ है कि आप उसको तालीम देना ही पड़ेगा, सरकार की ज़िम्मेदारी है। राइट टू एजुकेशन दिया हमने। इसी तरह से हमने मनरेगा के ज़रिए करोड़ों लोगों को सौ दिन का सही रोज़गार दिया तो सही। जो बेचारे आज जो गांव से शहर में पलायन हो रहा था, कितना बड़ा फ़र्क उसमें आया है। तो हमारी जो पॉलिसीज़ हैं वो लॉन्ग टर्म प्रोग्राम को लेकर के होती हैं, और हमें ये मानना है, हमारा ये मानना है क्यों है, हम भी शॉर्ट टर्म गेन कर सकते हैं, हम भी जो है जज्बाती नारे लगा सकते हैं, हम भी लोगों को भड़का सकते हैं, लेकिन हम समझते हैं कि अगर हम ये काम करेंगे तो हम कांग्रेस की बुनियादी नीति के ख़िलाफ़ काम करेंगे। कांग्रेस ने ये काम कभी नहीं किया और कांग्रेस आइंदा भी नहीं करेगी, भले हम एक बार आएँ ना आएँ।
अगर आपकी ये बुनियादी नीति है तो फिर केजरीवाल की पार्टी भी बहुत ही तात्कालिक फ़ायदा देख रही है, वो भी जज्बातों को कुरेदने का प्रयास कर रहे हैं और एक भीड़ को वोट में तब्दील करने का प्रयास कर रहे हैं। आपको नहीं लगता कि इसमें कांग्रेस भी जिम्मेदार है?
नहीं, हम बिल्कुल इसके लिए ज़िम्मेदार नहीं हैं। हम ये मानते हैं कि अगर लोग, आवाम एक वक्त में किसी एक मखसूस बात को बहुत अच्छा समझ रहे हैं तो उनको ट्राई करना चाहिए ज़रूर, उनको मौका मिलना चाहिए। हमें भी अपने आप को देखने का मौका मिलेगा। अगर आप पार्टी ने बहुत सारे काम ऐसे किए हैं जो जज्बाती हैं, जो जुड़े हुए हैं आवाम से, तो हमें ये समझना पड़ेगा कहीं हमारी भी कोई गलती तो नहीं है, हमको उसको दुरुस्त करना चाहिए।
जी। जी।
और मैं ये समझता हूँ आप पार्टी की भी जिम्मेदारी है कि वो भी अपनी गलतियों को से सबक ले।
चलिए, देश में सत्ता की चाबी एक बार फिर से उत्तर प्रदेश से ही निकलेगी, मैं ऐसा समझती हूँ। उत्तर प्रदेश में कांग्रेस पार्टी के जो हालात हैं बहुत बेहतर नहीं हैं, संगठन के भी में भी निचले स्तर पर बहुत सारे कार्यकर्ताओं की कमी हो गई है और बहुत सारी दिक्कतें हैं। आपको क्या लगता है कि कांग्रेस क्या ऐसी रणनीति अपनाने जा रही है, राहुल गांधी क्या ऐसा करिश्मा करने जा रहे हैं जिसमें यूपी में आपको अच्छी सीटें मिलें?
देखिए, हम करिश्मे की राजनीति कभी करते ही नहीं हैं। हम मेहनत की राजनीति करते हैं।
तब तो उत्तर प्रदेश में बदलाव बहुत मुश्किल है।
देखिए, हम मेहनत की राजनीति करते हैं। उत्तर प्रदेश के पिछले चुनाव के अंदर राहुल जी ने बहुत बड़ी सभाएं की, बड़ी तादाद में की। वो सुबह निकलते थे और तीन चार मीटिंग्स करके हेलीकॉप्टर से वापस आते थे। उन्होंने बड़ी मेहनत की और तब्दीली लाने के लिए वो लॉन्ग टर्म राजनीति की बात करते हैं हमेशा। राहुल जी को अगर ज़रा क्लोजली आप वॉच करें तो आपको उनके किसी भी इकदाम में शॉर्ट टर्म गेन नज़र नहीं आएगा, शॉर्ट टर्म गेन करने की कोशिश नज़र नहीं आएगी। वो हमेशा लॉन्ग टर्म राजनीति की बात करते हैं। मैं जहाँ तक उनको समझ पाया हूँ, मेरा ये मानना है कि वो ये सोचते हैं कि हमें शॉर्ट टर्म में क्या फ़ायदा हो, इसकी तरफ हमको ज़्यादा ध्यान नहीं देना चाहिए। हमको ये देखना चाहिए कि देश के आम लोगों को क्या फ़ायदा होगा, और यही चीज़ कांग्रेस को ज़िंदा रखेगी, यही चीज़ कांग्रेस को आगे बढ़ाएगी, चाहे उसमें कहीं देर हो कहीं सवेर हो, लेकिन लॉन्ग टर्म राजनीति जो है, जिसको कहना चाहिए लंबी राजनीति जो है, वो यही है कि आप लोगों के भले के लिए काम करें। दो चीज़ें इस वक्त सबसे ज़्यादा जो मैं समझता हूँ हमारे ख़िलाफ़ जाती हैं, एक है महंगाई, दूसरी है करप्शन। इन दो चीज़ों पर लोगों को ये बताया गया है कि इसकी जिम्मेदारी हमारे ऊपर है। हमने बार-बार ये बात कही है कि महंगाई की जिम्मेदारी मुकम्मल तौर पर हमारे ऊपर नहीं है। इंटरनेशनल परिस्थितियां हैं, डॉलर का रेट बढ़ेगा, तेल महंगा होगा तो डॉलर का रेट बढ़ेगा, हमें ख़रीदना पड़ेगा। डॉलर हम में जब हम तेल खरीद, हम लोग सत्तर परसेंट तेल जो है बाहर से लाते हैं, और तेल बुनियाद है हर की, यानी एनर्जी की बुनियाद है। इस देश में जो एनर्जी है उसकी बुनियाद तेल है। अगर तेल नहीं होगा तो बिजली कम होगी, तेल नहीं होगा तो गाड़ियाँ नहीं चलेंगी, तेल नहीं होगा तो डेवलपमेंट नहीं होगा, सड़कों पर भागदौड़ नहीं हो पाएगी, तेल नहीं हो और तेल आएगा और महंगा आएगा, हर चीज़ पर उसका असर पड़ेगा। और जब आप हर चीज़ पर उसका असर पड़ता है तो जो बिचौलिए हैं वो भी उसका फ़ायदा उठाते हैं। आपने देखा कि चार स्टेट के चुनाव से पहले महंगाई, सुनिए, मैं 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 बात कर रहा हूँ आपसे, अभी चार स्टेट के दौरान कितना चर्चा हुआ महंगाई का।
यही तो तकलीफ है कि उन बिचौलियों पर केंद्र सरकार लगाम क्यों नहीं लगा पा रही।
आज दिल्ली में आप पार्टी है और भारतीय जनता पार्टी की तीन सरकारें आ गई। मैंने तो देखा नहीं कहीं कोई सवाल उठा रहा हो कि महंगाई क्यों कम नहीं हुई। क्या स्टेट गवर्नमेंट महंगाई को कम करने में रोल अदा नहीं करती? क्या दिल्ली के अंदर एक रुपया भी कम हुआ किसी चीज़ पर? क्या मध्य प्रदेश में कम हुआ? क्या राजस्थान में कम हुआ?
नहीं, इसका उत्तर तो जनता ने इस तरीके से दिया कि आपको नहीं चुना।
नहीं, नहीं चुना और उसके बाद खामोश हो गए। और जो लोग आ गए वो सिर्फ यही इसी सवाल को लेकर आए थे कि हमारे दौर में महंगाई बढ़ी है, हम लोगों के दौर में महंगाई जो है और बढ़ेगी, बढ़ जाएगी। उनके दौर में महंगाई तो कम होनी चाहिए ना। ये सवाल क्यों नहीं उठा रहे आज लोग? आज क्यों नहीं कह रहे सब्जी सस्ती हो गई? क्यों नहीं कह रहे प्याज बीस रुपए बिक रही है? क्यों नहीं कह रहे अदरक सस्ता हो गया?
राजस्थान में राजस्थान में आपकी सरकार चली गई भ्रष्टाचार के मुद्दे पे।
देखिए, लोकल इश्यूज बहुत सारे थे और उसकी वजह से भी हुआ है। लेकिन ये तो हमारी कांग्रेस अध्यक्षता श्रीमती सोनिया जी ने कहा कि महँगाई महँगाई भी एक मुद्दा था, हमारी सबसे बड़ी लीडर ने इसको माना है। देखिए बुनियादी बात क्या है, हम अपनी बात को शायद कम्युनिकेट कम्युनिकेट नहीं कर सके, हमारी कमज़ोरी होगी कि हम लोगों तक अपनी बात को ठीक ढंग से नहीं पहुंचा सके कि इन सब चीज़ों के लिए खाली हम जिम्मेदार नहीं हैं, इसके कुछ वजह हैं, उसमें सब सब चीज़ें हैं। शायद वो लोग कन्विंस नहीं। देखिए जो सरकार में होता है टारगेट हमेशा वही होता है, एक नियम है, और जो अपोजिशन होती है उसका बुनियादी काम ही यही होता है कि वो टारगेट करे। वो कामयाब हुए, हम नाकाम हुए इस मामले में, इसको हमें कबूल करने में कोई नहीं है। लेकिन हमारा सवाल आज ये कि आज हम अपोजिशन में हैं,
ये तो पार्टी का टारगेट है, जनता जानना चाहती है कि आखिर कांग्रेस पार्टी के प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार का नाम क्या है, उसको लेकर संशय।
हमारे यहाँ हमारे यहाँ जो है ये नाम कभी भी पहले तय नहीं होता। जब आएंगे चुन करके लोग चुन लेंगे किसी को भी। आप देखिए कि उन्नीस सौ दो हज़ार चार में चुन करके आए थे और सोनिया जी को चुना था, सोनिया जी ने मना कर दिया, उसके बाद डॉक्टर मनमोहन सिंह को चुना गया। तो ये कोई इतना बड़ा सवाल नहीं है। और ये जो सवाल लोग खड़ा कर रहे हैं वो इंटरेस्टेड है इस बात में कि इस देश को इस देश को एक इंडिविजुअल राजनीति की तरफ ले जाए।
आपको नहीं लगता कि आपको नहीं लगता कि कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं पॉपुलैरिटी के ग्राफ में, परसेप्शन के ग्राफ में नरेंद्र मोदी का चेहरा कहीं ज़्यादा बड़ा है राहुल गांधी से, इस वजह से राहुल गांधी को का नाम जो है जनता के बीच नहीं लाया गया?
ये तो आप कह रही ये ये आप कह रही होंगी, ये बहुत सारे लोग सवाल उठा रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी के लोग सवाल उठा रहे हैं।
ये कांग्रेस की रणनीति है।
हम तो बुनियादी तौर पर इस बात पे इख्तलाफ है हमारा कि हम किसी एक व्यक्ति विशेष को इशू नहीं मानते ना, हमने कभी कोशिश ही नहीं की।
तो क्या आपको तो क्या आपको लगता है कि इस बार अगर अगर कांग्रेस पार्टी की सरकार बनती है तो हो सकता है राहुल प्रधानमंत्री ना बने, क्या आपको लगता है ये?
मैं आपको बताऊं एक बात, एक नहीं, मैं तो मैं तो ये बात कह ही नहीं रहा हूं। हमारे कांग्रेस का एक एक आदमी ये चाहता है कि राहुल जी प्रधानमंत्री बने। इसका फैसला मैं नहीं कर सकता, पार्टी के लोग नहीं कर सकते। इसका फैसला खुद राहुल जी को भी तो करना पड़ेगा ना। हम किसी के ऊपर अपनी मर्जी मुसल्लत तो नहीं कर सकते। हमने उस वक्त ये फैसला किया कि सोनिया जी प्रधानमंत्री बने, लेकिन अगर कोई व्यक्ति ये समझता है कि उसको वो वो इस इस बात को ठीक नहीं समझ रहा, ये फैसला उस पर छोड़ना चाहिए ना। मैं आपको एक बात ये कहना चाहता हूं कि जो लोग एक शख्स को दूसरे शख्स के मुकाबले में खड़ा करके चुनाव लड़ने की फिराक में हैं, वो इस देश को कौन सी राजनीति देना चाहते हैं? अवामी राजनीति देना चाहते हैं? हम की राजनीति, हम की
दुनिया दुनिया के तमाम देशों में ऐसा होता है, ये कोई भारत में पहली बार थोड़ी हो रहा है।
ऐसा नहीं होता। आप, आपको गलत है
क्यों ओबामा के खिलाफ रिपब्लिकन के
तो प्रेसिडेंशियल रूल लगा दीजिए ना, यहाँ पर डायरेक्ट इलेक्शन करा दीजिए। जिस दिन ये लग जाए बड़े शौक से करें, हम भी करेंगे। फिर उस वक्त हमारा भी एक प्रेसिडेंट का कैंडिडेट होगा, उनका भी हो सकता है, दूसरों का भी हो सकता है, फिर लड़ेंगे उसमें। लेकिन ये पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी है, इसके अंदर चुने जाने वाले नुमाइंदे अपने प्रधानमंत्री का इंतखाब करते हैं, पहले से नहीं तय करते।
कि हमने पहले, ये डेमोक्रेसी की बुनियादी रूह के खिलाफ काम है, मैं ये समझता हूँ। आप ये बताइए मुझको कि रूल्स के तहत पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में पार्लियामेंट में नेता किसको चुना जाता है और कौन चुनता है? ये रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी है और भारतीय जनता पार्टी जो है रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी के बाद
फिर भी उम्मीदवारों के चेहरे चेहरे देख करके भी जनता यहाँ वोट करती है और ये एक परंपरा सी बन गई है।
नहीं, देखिए परंपरा बन गई है, ये तो अलग बात है। मैं आज से भी आगे बढ़कर के कहता हूं, हम लोग शख्सियत परस्त हैं। हमारे यहाँ इशू नहीं बिकता, आदमी बिकता है। किसी इशू को लेकर के आप चलें, शायद उतना अट्रैक्शन नहीं होती किसी। मैं तो खुद पत्रकार हूं, अगर मैं किसी,
चलिए, आपके पास भुनाने के लिए कौन कौन से इश्यूज हैं जिनको लेकर आप जनता के बीच जाएंगे?
हम बुलाने की राजनीति नहीं करते।
नहीं, जनता के बीच जाने के लिए क्या चुनावी मुद्दे हैं, आप क्या अपनी प्रशंसा करेंगे, लोग आपको कैसे वोट करेंगे?
हमारे पास हमारी, अभी मैंने आपको कहा कुछ मुद्दे आपको गिनवाए जो अवामी थे, आपने खुद प्रशंसा की, लेकिन आप रोजाना इसको टेलीविजन पर दिखाने के लिए तैयार नहीं है। आप जो हमने प्रशंसा वाले काम किए हैं वो तो आप भूल गए। आप हमसे आप नई अपेक्षा करते हैं, आप तीन महीने में आप क्या करोगे? हम तीन महीने में अपने जो काम हैं उनको लेकर के आगे चलेंगे, उनको बताएंगे, चाहे हम बताने में कामयाब हो या ना हो, लेकिन हमारा काम यह है कि यह है हमारा काम। हम उसके, देखिए आप मुझे बताइए, भारतीय जनता पार्टी किस बात पर वोट मांग रही है? समाजवादी पार्टी अगर कल उत्तर प्रदेश में चुनाव लड़ेगी, पार्लियामेंट का चुनाव लड़ेगी, तो ये बताएगा ना कि हमने उत्तर प्रदेश में इतना बढ़िया काम किया इसलिए हम आज आपसे पार्लियामेंट का टिकट या कोई नए मुद्दे लेकर के आएंगे। हमारा नया मुद्दा जो है और हमारा,
उनके उनके बारे में एक मीडिया कर्मी के नाते मैं आपको यही जवाब दे सकती हूँ कि दोनों पार्टियों की रैली में उत्तर प्रदेश में ठीक ठाक भीड़ देखने को मिलती है, कांग्रेस पार्टी के लिए भीड़ नहीं इकट्ठा होती।
देखिए भीड़ कम हो सकती है, हम इस बात से घबराते थोड़ी हैं। हमने कब कहा आपसे? आपने कहा हम तो 89 में आखिरी सरकार हमारी 89 से पहले थी, 89 से हम उत्तर प्रदेश में बरसर इख्तदार नहीं आए। पॉलिटिकल वर्कर एक बड़ी तादाद में दूसरी पार्टियों में चला गया, हमारे वर्कर में कमी हो गई। हम वहाँ कोशिश बराबर करते हैं और आज भी कर रहे हैं और आगे भी करेंगे। हम कभी हथियार डालने वाले लोगों में से नहीं हैं। यूँ तो अगर हम हथियार डालते तो हम सतहत्तर के बाद वापस ही नहीं आते, 89 के बाद वापस ही नहीं आते। दो हज़ार छः सात के बाद जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई एनडीए की, उसके बाद हम वापस ही नहीं आते। 2004 के अंदर कितना बड़ा गुणगान गा रहा था मीडिया भी और ये सर्वेज भी, और बता रहे थे कि इंडिया शाइनिंग हो रहा है। इतनी जबरदस्त तरीके से इंडिया चमक रहा था कि लग रहा था कि भारतीय जनता पार्टी के मुकाबले में हम तो कहीं टिक ही नहीं पाएंगे। रिजल्ट क्या आया 2004 में? वो बुनियादी बात याद रखिए, चेंज is inevitable हमको भी ये समझना चाहिए, दूसरों को भी ये समझना चाहिए।
तो चलते चलते आखिरी आखिरी मेरा सवाल कि आपने खुद ही कहा कि चेंज is inevitable, मैं कहना चाहूँगी कि दो बार से आपकी सरकार है, आपको नहीं लगता कि इस बार फिर जनता चाहती है कि कोई चेंज हो और उस बदलाव में आप काफ़ी पीछे छूटेंगे, ऐसा एक परसेप्शन बनता चला जाए?
लेकिन जनता चाहेगी या नहीं चाहेगी इसका फैसला तो चुनाव में होगा, लेकिन कुछ लोग ज़रूर चाहते हैं और हम समझते हैं कि कुछ लोग जो चाहते हैं उनकी ये ख्वाहिश पूरी नहीं होगी।
चलिए, आपको लगता है कि उनकी ख्वाहिश पूरी नहीं होगी। आपने Sadhna News से बात की। मीम अफजल साहब, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया।